Hello everyone, welcome to my YouTube channel. Himachal Pradesh में जो भर्तियां फंसी हुई हैं उनको क्लियर करने के लिए जो जद्दोजहद है वो जारी हो चुकी है। मुख्य सचिव ने हमीरपुर कर्मचारी चयन आयोग पर एक दिन में दो बार बैठक की, लेकिन ये रास्ता इतना आसान नहीं होने वाला है। तो जैसा कि आपको पता है कि सीएम साहब ने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा था कि एनटीए जो एनटीए की तर्ज पे हम हिमाचल प्रदेश में नई टेस्टिंग एजेंसी बनाएंगे, लेकिन यहाँ पे जो कार्मिक विभाग है उसके अधिकारी हैं वो भी ये जानते हैं कि एनटीए जो है वो सिर्फ एडमिशन के लिए स्क्रीनिंग एजेंसी है और ये नौकरियों के लिए एग्ज़ाम नहीं लेती है। तो इस तरह से अगर हिमाचल में कोई फैसला लेना है तो पहले पूरे स्ट्रक्चर को स्टडी करना होगा और यह भी देखना होगा कि कोई नई एजेंसी में पेपर लीक ना हो, इसकी गारंटी क्या है। तो ये रास्ता बिल्कुल आसान नहीं होने वाला है कि इस तरह से नई एजेंसी को बनाया जाता है। बाकी मेरे हिसाब से तो मुझे ऐसा लगता है कि ऐसा भी हो सकता है कि HPSSC को भंग कर दिया और फ्यूचर में आपको नई, मतलब ज़रूरी नहीं है कि एनटीए की तर्ज पे ही आपको नई एजेंसी देखने को मिलेगी। जैसे कि HPSSC को बनाया गया था उसी तरह से एक नई एजेंसी बनाई जा सकती है, चाहे आप उसमें एग्ज़ाम ऑफलाइन रखो ऑनलाइन रखो, लेकिन कुछ इस तरह से स्ट्रक्चर बनना चाहिए जहाँ पे पेपर लीक का जो केसेस हैं वो बहुत कम होने चाहिए। और बहुत समय से आवाज़ उठाई जा रही थी कॉमन रूल्स को लेके, अगर उनको टाइमली इम्प्लीमेंट कर दिया होता तो आपको कम एग्ज़ाम करवाने पड़ते, कम वर्कलोड होता और पेपर लीक के इतने मामले शायद हमें देखने को नहीं मिलते। और जो ये पेपर लीक के मामले होते हैं, जो भी बड़ी भर्तियां होती हैं ज़्यादातर उनमें देखने को मिलते हैं, जैसे कि जे ओ I T हो गया, आपको चीटिंग केस भी इसमें देखने को मिले, जे ई सिविल का एक पोस्ट कोड था, वहाँ पे जो पेपर है उस पर सील नहीं थी। तो इस तरह से कुछ प्रोसेस थी। बाकी यहाँ पे ये है कि ये रास्ता आसान नहीं होने वाला है। वैसे तो Himachal Pradesh public service commission में भी तैयारियां चल चुकी हैं जो पेंडिंग भर्तियां उनको लेके, लेकिन अभी भी उनको सरकार की जो आदेश है उनका इंतज़ार है। जब सरकार उनको कहेगी तो वहाँ से फिर प्रोसेस स्टार्ट हो जाएगी। लेकिन यहाँ पे ये भी देखना होगा कि हमीरपुर जो HPSSC हमीरपुर में जो रिकॉर्ड पड़े हैं तो उन रिकॉर्ड को ऐसे तो नहीं लेके जा सकते हैं Himachal Pradesh public service commission Shimla, वहाँ पे विजिलेंस से भी परमिशन लेनी पड़ेगी। क्या वहाँ पे परमिशन मिलेगी लोक सेवा आयोग को उन डॉक्यूमेंट्स को लेके, तो वो चीज़ों में अभी समय लग सकता है। तो ये भी एक लंबा प्रोसीजर मुझे लग रहा है। मतलब प्रेस कॉन्फ्रेंस में तो इतनी ईजिली बता दिया जाता है कि HPSSC भंग है और लोक सेवा आयोग अब आने वाली भर्तियां करवाएगा, एनटीए की तर्ज पे हम नई टेस्टिंग एजेंसी बनाने वाले हैं। लेकिन आपको पता है कि सरकारी कामों में कितना डिले होता है और यह रास्ता बिल्कुल भी आसान नहीं होने वाला है। और आपको, आपके पास कोई इन्फॉर्मेशन है या आपको कुछ लगता है कि मैं सही बोल रहा हूँ या गलत बोल रहा हूँ, तो आप वो चीज़ें मुझे बता सकते हो। कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर लिखना इसके बारे में। I hope आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी, इन्फॉर्मेटिव लगी होगी, तो आप वीडियो को लाइक कमेंट शेयर कर सकते हो, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो फर्दर न्यू अपडेट्स के लिए।